नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अपने winter season के फ्लावर्स के लिए, vegetables के लिए seedlingmix kaise banaye कि हमारे seeds ख़राब ना हों और जल्दी से जल्दी ग्रो करें। तो इसके लिए दोस्तों, इससे पहले अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। दोस्तों, seedlingmix बनाने के लिए हमें चाहिए 50% हमारी गार्डन सॉइल, 30% से 40% तक आप वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं, काउडंग कंपोस्ट, और 20% आप लीजिए Perlite या वर्मिक्यूलाइट, दोनों में से आप कुछ भी ले सकते हैं। साथ में फंगस से बचाने के लिए, क्योंकि winter season में मॉइस्चर ज़्यादा रहता है, नीम की खली आप यूज कीजिए। तो इस आप अपने पॉटिंग सॉइल मिक्स में, seedlingmix में एक मुट्ठी नीम खली डाल सकते हैं और साथ में कोई भी फंगिसाइड पाउडर, साफ हो, बेविस्टोन हो या फिर ट्राइकोडर्मा, आप उसको एक चम्मच के करीब उसको भी मिला लें। दोस्तों, जो winter season के लिए हम seedlingmix या मिट्टी बनाते हैं सीड अपने seeds के लिए, उसमें हम ना तो रेत का यूज करेंगे ना ही Cocopeat का, क्योंकि रेत और Cocopeat ये मॉइस्चर को बहुत ज़्यादा होल्ड करते हैं। तो इससे होता क्या है कि मिट्टी हमारी वैसे भी सूखती नहीं है जल्दी, मौसम में नमी होती है और ये बहुत ज़्यादा होल्ड कर लेते हैं वाटर को। तो बीज जो है हमारे seeds, उनके गलने का या रूट्स को डैमेज होने का ज़्यादा खतरा होता है। तो हम Perlite यूज कर रहे हैं। Perlite एक छोटे-छोटे ग्रेनुअल्स में आता है, जो कि आप उसे अगर थोड़ा हार्डली प्रेस करेंगे तो वो बा-, बिल्कुल बारीक हो जाएगा टूट के। Perlite का भी काम चूँकि वाटर होल्ड करता है वो भी, और एक्स्ट्रा वाटर को एक्सेस होने का मिट्टी को भुरभुरी बनाए रखने में भी मदद करता है। पर Perlite जो होल्ड करता है वो उसके टुकड़े में ही वाटर होल्ड होता है और वो बहुत जल्दी थोड़ी सी भी सूरज की लाइट पाता है तो वो वाटर जो है निकल जाता है उससे। तो इस तरह से हम Perlite का यूज करेंगे। और सॉइल मिक्स सीडलिंग लगाने के लिए हम इस Thermopot का यूज करेंगे। Thermopot का वीडियो दोस्तों हमारे चैनल पे अपलोड है, आप उस पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसका वीडियो देखना चाहें तो देख सकते हैं। Thermopot इसलिए भी ज़्यादा उपयोगी होता है क्योंकि इसमें बॉटम में देखिए कितना होल है, अच्छा वाटर ड्रेनेज का सिस्टम है और बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो जब आपके seeds germinate हो जाएं तो उसको निकालना बहुत ही ईजी होता है इसमें से। जब भी हम ट्रांसप्लांट करना चाहते हैं तो बहुत ही ईजिली इस Thermopot से हमारे seeds निकल जाते हैं जर्मिनेशन के बाद। तो इस प्रकार हम इसे भर लेंगे पूरा।
इसको भरने के बाद हम इसमें फिर सीड्स लगाएंगे। दोस्तों थर्मोपॉट का जो मेन यूज होता है हमारा वो यही होता है कि जब हमारे सीड्स और किसी पॉट में लगाते हैं हम, तो जब उसमें से निकालते हैं तो सीड्स की जो जो रूट्स होती हैं उनके डैमेज होने की खतरा होता है, तो उनके फिर लगने की चांसेस कम होती हैं, या फिर वो ट्रांसफ़र शॉक ज़्यादा रहता है। थर्मोपॉट में लगाए गए किसी भी सीड्स को निकाल के लगाने, ट्रांसप्लांट करने के बाद ट्रांसफ़र शॉक ना के बराबर होता है, तो इसलिए थर्मोपॉट को ही हम प्रेफर करते हैं। तो थर्मोपॉट में ही आप लोग लगाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। इस प्रकार हमने देखिए अपने पॉट को सीडलिंग के लिए तैयार कर लिया है। अब ये मेरे कुछ जुकीनी के बीज हैं, सीड्स हैं, जिन्हें मैं लगाऊंगा। अभी फ़िलहाल मैं आप लोगों को दिखाने के लिए ही ये कर रहा हूँ, तो मैं एक पॉट में तीन से चार सीड्स जुकीनी के लगाऊंगा। वैसे नॉर्मली आपको एक से दो सीड्स ही लगाने चाहिए एक पॉट में। ये चार इंच का मेरा पॉट है, अगर इससे बड़ा पॉट है तो आप दो से तीन लगा सकते हैं। तो मैं इसमें जुकीनी के सीड्स लगा दूंगा और ये जो भी सीड्स आप लगाएं उससे पहले वन नाइट ओवरनाइट आप पानी में डाल के छोड़ दें। वो सीड्स जब फूल जाता है तो उसकी जर्मिनेशन रेट जो है वो इंक्रीज हो जाती है, फास्ट हो जाती है। जो सीड्स आपका नॉर्मली पाँच दिन में उगेगा वो आप वन नाइट पानी में भिगो के रख देते हैं तो वो सीड्स दो से तीन दिन में बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाता है। और जो तीसरा पॉट है हमारा, उसमें दोस्तों ये मेरे कुछ परवल के बीज हैं जो मैंने हमारे यहाँ परवल आया था तो उसमें से कलेक्ट किया है, तो हम इसको लगाएंगे। मैंने परवल दोस्तों अभी तक तो नहीं लगाया है, मैं फर्स्ट टाइम परवल लगा रहा हूँ, तो ये एक एक्सपेरिमेंट ही समझिए। परवल भी लगा लेंगे हम सेम वही। किसी भी सीड्स को लगाने का दोस्तों गोल्डन थंब रूल होता है कि सीड्स को उतनी ही गहराई में लगाई जाए जितनी कि उसकी सीड्स की खुद की चौड़ाई या ऊंचाई है। उसके बाद हम इसमें पानी दे देंगे सारे पॉट्स में। दोस्तों पानी देने का भी एक तरीका है कि आप winter season में पानी उतना ही दें जब आपकी सीडलिंग की सॉइल जब देखें कि वो हाँ ड्राई हो गई है तभी वाटरिंग करें, वरना हमारे सीड्स जो हैं वो गल जाते हैं एक्स्ट्रा वाटर से और वो फिर आपकी उसमें जर्मिनेशन नहीं आती और फिर लोगों की शिकायत होती है कि सीड्स हमारे germinate नहीं हो रहे हैं। तो वाटरिंग का भी खास ख्याल रखें और वाटरिंग करने के बाद हमें अपने इस पॉट को डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है, शेडेड एरिया में रखना है जहां डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो पर उजाला इनडायरेक्टली सन की रोशनी जाती हो। मतलब कहने का मतलब है कि ऐसी जगह पर रखना है जहां रोशनी उजाला रहता हो, अंधेरा ना हो, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो। ये देखिए Perlite, इसमें अभी हमने पानी डाला है तो वाटर होल्ड कर रखा है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर।